नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूँ आपके साथ शिप्रा सैनी। कांग्रेस नेता Rahul Gandhi के लिए मुश्किलें लगातार बढ़ रही हैं, एक के बाद एक बड़ा झटका उन्हें लग रहा है। हाल ही में Rahul Gandhi कैंब्रिज यूनिवर्सिटी गए, वहां उन्होंने भाषण दिया और उनके भाषण को लेकर हिंदुस्तान में लगातार बवाल हो रहा है। लेकिन अब इस पूरे मामले में एक बड़ा खुलासा हुआ है। दरअसल congress party की ओर से दावा यह किया गया कि Rahul Gandhi कैंब्रिज यूनिवर्सिटी में विजिटिंग फेलो हैं, यानी वो लगातार वहां जाते रहते हैं एक विजिटर के तौर पर, ये congress party की ओर से दावा किया गया। लेकिन अब हम आपको ये बताते हैं कि एक आरटीआई के जरिए ये बहुत बड़ा खुलासा हुआ है जो कि कैंब्रिज यूनिवर्सिटी की ओर से ही किया गया है कि Rahul Gandhi कैंब्रिज यूनिवर्सिटी में विजिटिंग फेलो है ही नहीं। आप स्क्रीन पर जो देख रहे हैं, आप देख सकते हैं कि ये कैंब्रिज यूनिवर्सिटी की ओर से ही एक आरटीआई के जरिए जवाब दिया गया है। तो आप स्क्रीन पर साफ तौर पर ये देख सकते हैं कि ये आरटीआई के जरिए ही कैंब्रिज यूनिवर्सिटी की ओर से जवाब दिया गया है, जिसमें ये साफ तौर पर कहा गया है कि Rahul Gandhi जो हैं वो कैंब्रिज यूनिवर्सिटी में नॉन विजिटिंग है, यानी विजिटिंग फेलो नहीं है। ये congress party का बहुत बड़ा झूठ है जो कि अब बेनकाब हो चुका है और इसको लेकर अब सियासी बवाल एक बार फिर से देखने को मिल रहा है। तो ये एक्सपोज्ड आप देख रहे हैं Rahul Gandhi Congress party हुई है, ये कैंब्रिज यूनिवर्सिटी की ओर से ही आरटीआई के जरिए जवाब दिया गया है और congress party का झूठ किस तरीके से बेनकाब हुआ है ये हम आपको बता देते हैं। दरअसल ये congress party की ओर से ट्वीट किया गया था 16 फरवरी को और इसमें लिखा गया है कि Rahul Gandhi is not just the torch bearer of democracy in India, और दावा किया गया है कि कैंब्रिज यूनिवर्सिटी में Rahul Gandhi जो हैं वो विजिटिंग फेलो हैं। तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि ये congress party का ट्वीट है जो कि 16 फरवरी को किया गया है। आप देख सकते हैं कि Rahul Gandhi को लेकर 16 फरवरी को ट्वीट किया था कांग्रेस की ओर से, जिसमें यह कहा गया था कि Rahul Gandhi is not just the torch bearer of democracy in India, और दावा किया गया था कि दरअसल वो विजिटिंग फेलो के तौर पर कैंब्रिज यूनिवर्सिटी में गए थे। लेकिन अब जो खुलासा हुआ है उसमें ये साफ तौर पर कहा गया है कि Rahul Gandhi कैंब्रिज यूनिवर्सिटी में विजिटिंग फेलो नहीं थे, जिसके बाद अब लगातार जो है ट्वीट सामने आ रहे हैं BJP की ओर से, तमाम जो नेता हैं वो ट्वीट कर रहे हैं। आपको बता दें कि ये शहजाद पूनावाला जो कि BJP के प्रवक्ता हैं उनकी तरफ से ट्वीट किया गया है और Rahul Gandhi congress party पर बड़ा हमला बोला गया है, क्योंकि priyanka gandhi वाड्रा की ओर से भी हाल ही में एक दरअसल जनसभा के जरिए ये कहा गया था कि rahul gandhi पप्पू नहीं है। जो आप पप्पू उन्हें कह रहे हैं वो पप्पू नहीं है, वो कैंब्रिज यूनिवर्सिटी और साथ ही हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से पढ़े हैं। लेकिन इसको लेकर अब शहजाद की ओर से जो ट्वीट किया गया है उसमें ये साफ तौर पर लिखा गया है कि कांग्रेस और rahul gandhi जो है वो झूठ बोल रहे हैं और ये भी कहा गया है कि वो कैंब्रिज यूनिवर्सिटी में विजिटिंग फेलो नहीं है। ये खुलासा कैंब्रिज यूनिवर्सिटी की ओर से ही किया गया है। यानी अब एक बार फिर से सियासी जो वार पलटवार का दौर है वो BJP और congress party के बीच इस पूरे मामले को लेकर शुरू हो चुका है। तो बता दें कि ना सिर्फ शहजाद पूनावाला जो कि BJP के प्रवक्ता हैं उनकी तरफ से ऐसा ट्वीट किया गया है और congress party पर हमला बोला गया है, बल्कि अमित मालवीय जो कि BJP आईटी सेल प्रमुख है उनकी तरफ से priyanka gandhi वाड्रा का वो बयान भी उन्होंने लिखा है कि दरअसल priyanka gandhi वाड्रा जो हैं वो झूठ बोल रही थी rahul gandhi के बारे में कि वो हार्वर्ड से डिग्री रखते हैं। ये उन्होंने जिक्र किया है अपने ट्वीट में और साथ ही लिखा है कि कांग्रेस ने कहा था कि rahul gandhi जो है वो कैंब्रिज यूनिवर्सिटी में विजिटिंग फेलो हैं, लेकिन अब जो कैंब्रिज यूनिवर्सिटी की ओर से खुलासा किया गया है उसमें यह खुलासा किया गया है कि वो विजिटिंग फेलो नहीं है, नॉन विजिटिंग है। तो ये अमित मालवीय ने बड़ा हमला congress party पर बोला है। आपको ये बता दें कि rahul gandhi हाल ही में ब्रिटेन गए थे। ब्रिटेन में उन्होंने न सिर्फ कैंब्रिज यूनिवर्सिटी में लेक्चर दिया जिसमें उन्होंने भारत के तमाम मुद्दों का जिक्र किया। आ, उन्होंने न्यायपालिका पर हमला बोला, उन्होंने चुनाव आयोग पर हमला बोला, उन्होंने कहा कि भारत में लोकतंत्र की हत्या हो रही है। इसको लेकर BJP ने उनसे माफी की मांग की और उनकी मांग अभी भी जारी है। लगातार BJP ये कह रही है कि rahul gandhi को अपने बयान के लिए माफी मांगनी चाहिए। अब कैंब्रिज यूनिवर्सिटी में उस वक्त जिस तरीके से भाषण rahul gandhi का आया तो congress party ने ये कहा कि वो एक विजिटिंग फेलो के तौर पर वहां गए थे और ये rahul gandhi बहुत बुद्धिजीवी हैं तो उन्हें वहां इनवाइट किया गया है, वो विजिटिंग फेलो हैं। लेकिन अब कैंब्रिज यूनिवर्सिटी ने आरटीआई के जरिए जो जवाब दिया है, आपको बता दें The New Indian जो कि एक मीडिया संस्थान है, उन्होंने दरअसल आरटीआई के जरिए ये जवाब जो है वो कैंब्रिज यूनिवर्सिटी से मांगा था और जिसके बाद आपको ये बता दें कि ये जवाब जो है वो कैंब्रिज यूनिवर्सिटी ने दिया है। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि ये जवाब है कैंब्रिज यूनिवर्सिटी की ओर से, जिसमें साफ तौर पर लिखा गया है कि rahul gandhi जो है वो नॉन विजिटिंग फेलो हैं, वो विजिटिंग फेलो नहीं है। तो जाहिर तौर पर अब congress party को इस पूरे मुद्दे पर जवाब देना होगा कि rahul gandhi को लेकर आखिर congress party इस तरीके का झूठ लगातार क्यों परोस रही है। सबसे पहले रोहन दुआ की ओर से ये बड़ा खुलासा किया गया था। उन्होंने भी यही कहा था कि The New Indian ने आरटीआई के जरिए कैंब्रिज यूनिवर्सिटी से जवाब मांगा और जवाब में ये दरअसल यूनिवर्सिटी की ओर से जवाब था और इस पर अब congress party पूरी तरीके से फंस चुकी है। अब जवाब देना होगा, चूंकि Rahul Gandhi की मुश्किलें वैसे ही बहुत ज्यादा बढ़ रही हैं। ना सिर्फ उनकी सदस्यता जा चुकी है, मानहानि केस में दो साल की सजा उन्हें हुई है और साथ ही आपको ये बता दें कि सरकारी बंगला छिन चुका है। इसके बाद भी लगातार मानहानि केस जो है एक के बाद एक उन पर मुश्किलें बढ़ रही हैं। न सिर्फ बिहार के पटना कोर्ट ने उन्हें समन भेज दिया है बारह अप्रैल को पेश होने के लिए, बल्कि कहा यह भी जा रहा है कि हरिद्वार में भी उन पर एक केस जो है आरएसएस पर टिप्पणी को लेकर हो सकता है। तो कुल मिलाकर Rahul Gandhi और congress party पूरी तरीके से एक्सपोज कहीं ना कहीं हुई है, क्योंकि ये एक अंतर्राष्ट्रीय झूठ है जो congress party की ओर से बोला गया है। congress party देश में एक के बाद एक तमाम राज्यों में खिसकती जा रही है, जिस तरीके से उनकी जो राजनीति है उसे बड़ा झटका लग रहा है और अब कहीं ना कहीं उसके बाद जो है ये तस्वीर देखने को मिल रही है जिसमें अमित मालवीय, शहजाद पूनावाला जो कि BJP के लीडर हैं, उनकी तरफ से ये ट्वीट करते हुए लगातार Congress पर हमला बोला जा रहा है। और शहजाद की ओर से बाकायदा जो ट्वीट किया गया है, आप देख सकते हैं कि किस तरीके से उन्होंने तमाम बातों का जिक्र किया है। उन्होंने कहा है कि कैंब्रिज यूनिवर्सिटी में जो है कैंब्रिज यूनिवर्सिटी में जो The New इंडियन को जवाब दिया गया है कैंब्रिज यूनिवर्सिटी की ओर से, उसमें Rahul Gandhi को नॉन विजिटिंग फेलो बताया गया है, यानी वो विजिटिंग फेलो नहीं है। और साथ ही ये भी जिक्र किया गया है कि पहले वो जो है ओबीसी, एंटी ओबीसी जो उन्होंने बयान दिया Modi surname मामले में, उसको लेकर वो दरअसल डिस्क्वालीफाइड हुए संसद से और उसके बाद अब इस तरीके से उनके लिए मुश्किलें बढ़ रही हैं। तो कुल मिलाकर अब Rahul Gandhi को लेकर ये बहुत बड़ा खुलासा हुआ है, क्योंकि कैंब्रिज यूनिवर्सिटी, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में Rahul Gandhi पढ़े हैं, ऐसा दावा priyanka gandhi वाड्रा की ओर से किया गया था और कहा गया था कि आप उन्हें पप्पू कहते हैं, लेकिन ये पप्पू जो है वो कैंब्रिज यूनिवर्सिटी और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ा है। लेकिन हार्वर्ड की ओर से जो सच्चाई सामने आई है वो अपने आप में congress party का कहीं ना कहीं पूरी तरीके से एक्सपोज करती है। जिस तरीके से ये लेटर आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर, जिसमें साफ तौर पर तमाम चीजों का जिक्र किया गया है, तमाम बड़े खुलासे किए गए हैं। और ये है congress party का 16 फरवरी को किया गया ट्वीट और उसके बाद आप देख सकते हैं कि ये है कैंब्रिज यूनिवर्सिटी की ओर से जो 29 मार्च 2023 को एक जो लेटर है वो सामने आया है, जिसे अब Twitter पर अब काफी वायरल हो रहा है। congress party से इसका जवाब मांगा जा रहा है। आपको इस पूरे मामले पर क्या कहना है आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। धन्यवाद।